नमस्ते। आज के वीडियो में हम बात करेंगे सेंसेक्स और निफ्टी की अपडेट के बारे में। मार्च के 24 तारीख के दिन दोनों ने खुले हुए दी और आज की खबरों के अनुसार दोनों में तेजी देखने को मिली है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि आज के दिन किस सेक्टर में क्या बदलाव हुए हैं और किस तरह से इन्वेस्टर्स इसे फायदा उठा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम सेंसेक्स की तरफ देखते हैं। सेंसेक्स आज 590 पॉइंट्स से ऊपर चल रहा है और बासठ हजार के पार जाने का इरादा है। आज के दिन मेटल सेक्टर में तेजी देखने को मिली है, जहां हिंडलको, वेदांता और टाटा स्टील जैसे कंपनीज के स्टॉक्स में काफी बढ़ोतरी हुई है। इसके अलावा बैंकिंग और रियल एस्टेट सेक्टर भी आज काफी स्ट्रॉन्ग दिखे, जहां एचडीएफसी और आईसीआईसीआई बैंक जैसे बैंक्स और डीएलएफ और गोदरेज प्रॉपर्टीज जैसे रियल एस्टेट कंपनीज के स्टॉक्स में भी बढ़ोतरी दिखी। अब हम निफ्टी की तरफ देखते हैं। निफ्टी भी सेंसेक्स की तरह आज तेजी से खुला है और 18,500 के पार जाने के करीब है। आज के दिन फार्मा और एटी सेक्टर में तेजी देखने को मिली है, जहां सिप्ला और डॉक्टर रेड्डीज जैसे फार्मास्यूटिकल कंपनीज के स्टॉक्स में काफी बढ़ोतरी हुई है और टीसीएस और इन्फोसिस जैसे एटी कंपनीज के स्टॉक्स में भी तेजी दिखी। तो ये दी आज के सेंसेक्स और निफ्टी के अपडेट्स। इसे साफ है कि आज के दिन metals, banking, real estate, pharma और एटी सेक्टर्स में इन्वेस्टर्स को फायदा उठाने के मौके माइल है। लेकिन हमेशा की तरह स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह करें। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे हाई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देख सके। धन्यवाद।